सिंगर वर रैपर योयो हनी सिंग पिछले काफी वक्त से चर्चा में बने हुए हैं दरसल उनकी पतनी जालीनी तलवार ने उन पर घरेलू हिंसा का आरूप लगाया अब पहली बार अपने पर लगे इलजामों पर हनी सिंग ने रियक्शन दिया इस बारे में उन्होंने सोशल मेडिया पर एक लंबा पोस्ट लिखा अपने पोस्ट में हनी सिंग ने लिखा 20 साल की मेरी साथी, पतनी, श्रीमती शालीनी तलवार द्वारा मुझ पर और मेरे परिवार पर लगाए गए जूटे और दुर्भावना पून आरूपों से मैं बहुत दोखी और व्यती थूँ आरूप गंभी रूप से निंदनीय हैं मेरे गानों के आलो चुना, मेरे स्वास्ट पर अठकलों और निगेटिव मीडिया कवरिज के बावजूद मैंने कभे भी सारवजिनिक बयान या प्रेस नोट जारी नहीं किया हनी सिंग ने अपने बयान में आगे लिखा हाला कि इस बार मुझे इस मामले पर चुपी साधना ठीक नहीं लगा क्योंकि कुछ आरोप मेरे परिवार, मेरे बुढ़े माता-पिता और छोटी बहन पर लगाए गए हैं जो कठीन समय के दौर में मेरे साथ खड़े रहे मैस इंडस्ट्री से 15 वर्षों से अधिक समय से जुड़ा हूँ और देश भर के कलाकारों और संगीतकारों के साथ काम किया है मेरी पतनी के साथ मेरे रिष्टे से हर कोई वाकिफ है जो एक दशक से भी जादत समय से मेरे क्रू का अभिन हिस्सा रही है और हमेशा मेरे साथ शूटिंग, इबेंट्स और मीटिंग में जाती रही है हनी सिंग लिखते हैं मैं सभी आरूपू का पूरी तरह से खंडन करता हूँ लेकिन आगे कोई टिपणी नहीं करूँगा क्योंकि मामला न्यायाले के समक्ष विचारा धीन है मुझे इस देश की न्याय ववस्था पर पूरा भरोसा है और मुझे विश्वास है कि सच्चाई जल्द ही सामने आएगी मामला कोट में है और माननीय न्यायाले ने मुझे ऐसे आरूपू का जवाब देने का अफसर प्रदान किया है इस बीच मैं अपने फैंस और जनता को विनमरता पूरवक अनुरोद करता हूँ कि मेरे और मेरे परिवार के बारे में कोई निशकर्श ना निकाले जब तक ये माननीय न्यायाले दोनु पक्षु को सुनने के बाद फैसला ना सुनाए आखिर में हनी सिंग ने लिखा मुझे विश्वास है नियाय मिलेगा और सच्चाई की जीत होगी हमेशा की तरह मैं आपने प्रशंसकों और शुपचिंतेकों के प्यार और समर्थन के लिए आभारी हूँ जिन्होंने मुझे कड़ी मेहनत करने और अच्छा संगीत बनाने के लिए प्रेरित किया बताने कि हनी सिंग की पतनी शालीनी ने उन पर आरूप लगाती वी कहा था कि उनकी दूसरी औरतों के साथ संबन्ध थे यही नहीं उन्होंने ये भी कहा कि उनके ससूर ने उन्हें गलत तरीके से छूने की कोशिश की शालीनी ने हनिसेंच से 10 करोड रुपे की मांग की साथ ही हर मैने मकान की किराय के तौर पर 5 लाख रुपे मांगे हैं नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले